हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊँगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो क्या है ये प्रथम इंटर स्तरीय काउंसलिंग को लेकर है मामला। तो क्या है ये आप देखा भी होगा कि कल नोटिस दिया गया था कि प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा की काउंसलिंग में वर्तमान जाति, नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र सहित अन्य प्रमाण पत्रों की स्वीकार्यता की मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने सोमवार को आयोग कार्यालय पर हंगामा किया। अभ्यर्थी बिहार कर्मचारी चयन आयोग कार्यालय पर सुबह ग्यारह बजे से ही डट गए। माले विधायक जो थे वो भी आए थे। और बीएसएससी ये मांग क्या है, इस पर चर्चा करते हैं। तो बीएसएससी की प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा की काउंसलिंग 2014 के विज्ञापन के अनुसार नहीं कराई जा रही। परीक्षार्थियों का कहना है कि 2014 का विज्ञापन में स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि जाति प्रमाण पत्र, नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट तथा कंप्यूटर दस्ता टाइपिंग से संबंधित सर्टिफिकेट पीटी का फॉर्म भरने समय देने की आवश्यकता नहीं है। काउंसलिंग के समय ये प्रमाण पत्र उपलब्ध कराने होंगे। सीजीएल टू में भी इसी तरह का विज्ञापन था और काउंसलिंग में 2014 का इससे पहले बने प्रमाण पत्र देने की बाध्यता नहीं थी। वर्तमान वर्ष का जाति प्रमाण पत्र और नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट लिया गया था और ये लोग नौकरी भी कर रहे हैं। लेकिन प्रथम इंटर स्तरीय बहाली काउंसलिंग में 2014 का प्रमाण पत्र मांगा जा रहा है, जबकि विज्ञापन में ऐसा नहीं लिखा हुआ है। तो सबसे पहले उस विज्ञापन की ही चर्चा करते हैं कि आखिर उस विज्ञापन में लिखा क्या था। तो ये आपकी है इंटर लेवल, क्योंकि मूल जो विज्ञापन होता है वो ये होता है। उसके बाद मेंस की विज्ञापन वो बाद में जारी किया जाए, लेकिन मूल जो फॉर्म जो भराता है वो ये आपका एकदम मूल विज्ञापन है। आप देख रहे हैं मूल विज्ञापन में क्या लिखा हुआ था, इसके तक जाते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं आपका यहाँ लिखा हुआ है कि बार बार जो लोग पूछ रहे हैं कि आरक्षण श्रेणी वाले कि तो पिछड़ा वर्ग तथा अत्यंत पिछड़ा वर्ग श्रेणी के आरक्षित उम्मीदवारों को राज्य सरकार तथा अंचलाधिकारी द्वारा निर्गत जाति प्रमाण पत्र जिसमें क्रीमी लेयर नहीं होने का उल्लेख हो मान्य होगा। अनुसूचित जाति और अनुसूचित श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए भी अंचलाधिकारी से निर्गत मान्य होगा। ऑनलाइन आवेदन के समय वह प्रमाण पत्र जमा करने की आवश्यकता नहीं है। तो इस पॉइंट को छात्र जो कि पकड़े हुए हैं, ये आप देख रहे हैं ऑनलाइन के समय जो कि आवश्यकता नहीं है, परंतु काउंसलिंग के समय पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों द्वारा क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र तथा अनुसूचित जाति अनुसूचित श्रेणी के अभ्यर्थियों के द्वारा जाति प्रमाण पत्र समर्पित नहीं करने पर वे अनारक्षित श्रेणी माने उन्हें आरक्षण, चाहे वो एससी हो या एसटी अगर आप प्रमाण पत्र नहीं दिखा पाते हैं तो आपको जनरल माना जाएगा।
तो ये बात उठी कैसे कि इकतीस दस दो हज़ार चौदह आ गया, क्योंकि विज्ञापन में तो आपको मूल जो विज्ञापन है प्री का उसमें तो कहीं जिक्र नहीं है, लेकिन अगर वर्ड का करें तो आवश्यकता नहीं है। प्रमाण पत्र जमा करने के लिए कह रहा है, क्योंकि ऑनलाइन आवेदन के समय जमा करने के लिए कह रहा है, ऐसा नहीं कह रहा है कि रहना ही नहीं है। और दूसरी चीज़ है कि क्या B S S C C G L two में मैंने भी बताया कि उस समय जो नोटिस था कि इकतीस दस दो हज़ार चौदह के पहले जो क्रीमी लेयर है और एक साल पहले वो शपथ पत्र भरकर, तो शपथ पत्र भरकर मान लिया गया। तो छात्र भी यही चाहते हैं कि इस बार भी जो कि मान लिया जाए। और अब देखते हैं कि यहाँ पर तो कहीं नहीं लिखा हुआ इकतीस दस, लेकिन मेंस के विज्ञापन में देखते हैं क्या कुछ लिखा हुआ है। तो चेंजिंग कहाँ से हुई है, तो मेंस के विज्ञापन में हुई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, अभ्यर्थी विभिन्न पदों की प्राथमिकता भरने से पूर्व प्रत्येक पद के लिए वांछित शैक्षणिक तकनीकी योग्यता से संबंध में पूर्ण रूप से आश्वस्त। विभिन्न पदों की शैक्षणिक तकनीकी योग्यता योग्यता प्रमाण पत्र शैक्षणिक एवं तकनीकी संस्थान को बिहार सरकार के मान्यता एवं उक्त योग्यताओं से संबंधित परीक्षा उत्तीर्ण करने की तिथि है जो कि साठ साठ दिनांक इकतीस दस दो हज़ार चौदह के पूर्व का है जो कि होना अनिवार्य था, उन्हें उस पद के लिए योग्य नहीं माना जाएगा। तो इकतीस दस दो हज़ार चौदह यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर क्या आ गया इकतीस दस दो हज़ार चौदह, लेकिन अब यहाँ पर एक सोलह का चर्चा नहीं है। ये मेंस का विज्ञापन जो है इसमें 2016 का चर्चा नहीं है। अब फिर ये 2016 फिर कहाँ से आ गया? पहले तो था कि ऑनलाइन प्रमाण पत्र है जो कि जमा ही नहीं करना, फिर है जो कि चौदह आ गया कि चलिए तकनीकी शैक्षणिक योग्यता है जो कि, लेकिन जाति का यहाँ भी जिक्र नहीं किया गया है कि आपको कब से होना चाहिए, इकतीस दस दो हज़ार चौदह इकतीस। अब आते हैं तीसरी में कि अब ये डेट फिर चेंज कहाँ से हो गया कि अब अब यहाँ पर आ गया एक नोटिस और था सात बारह का, उसके बाद ये क्लियरेशन है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, ये तो मेंस के विज्ञापन में लिखा हुआ था, शैक्षणिक तकनीकी वांछनीय योग्यता इकतीस दस। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए इकतीस दस दो या तेरह तीन सोलह, ये है जो कि आपको ये सात दस का है, इसी का स्मार दिया गया। सात दस में पहली बार आया कि इकतीस दस को एस सी एस टी या तेरह तीन सोलह तो पहली बार ही आया, यहीं पर आया, उससे पहले नहीं था। तो पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए भी वही है इकतीस दस दो हज़ार चौदह और तेरह तीन सोलह, और नहीं एक वर्ष से अधिक पुराना है। और इससे कह रहा है दो हज़ार सोलह तेरह तीन दो हज़ार सोलह तब है जो कि हस्ताक्षरित कर समर्पित करेंगे। तो ये और यहाँ पर नीचे स्पष्ट रूप समान ही दिनांक इकतीस दस तक का ही जो कि मान्य होगा। और क्रीमी लेयर है जो कि 2016 में जो आवेदन किया वो तेरह तीन दो हज़ार सोलह तक निर्गत जाति प्रमाण पत्र मान, ये क्लियरेशन दिया गया कि इसके बाद का है जो कि मान कर चला कि नहीं माना जाएगा। तो छात्र है जो कि यही कह रहा है कि विज्ञापन के अनुसार होना चाहिए। हालाँकि आयोग जो है वो अपने स्तर से सही है और वो मांग सकता है और आयोग की इच्छा पर निर्भर। जैसे 2014 सीजीएल में है जो कि आपको किया गया कि सहानुभूतिपूर्वक विचार किया गया था और लिया भी गया था, तो ये आयोग की इच्छा पर निर्भर है। छात्र चाह रहे हैं कि वो जो जिस तरह सी जी एल टू में लिया गया non creamy layer creamy layer, कम से कम उस तरह भी मान्य किया जाए। तो ये देखना आगे क्या होता है इस मामले पर। लेकिन आपको तीनों विज्ञापन और ये जो नियम कहा जा रहा है, जो न्यू नोटिस में कल जो आया है, यहाँ पर देख सकते हैं, प्रथम इंटर स्तरीय 2014 की आमंत्रित सभी अभ्यर्थियों सूचित पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग हेतु आवश्यक क्रीमी लेयर सहित प्रमाण पत्र अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति बिहार संगत नियमों परिपत्रों के आलोक में ही मान्य होंगे। सरकार द्वारा निर्गत नियमों परिपत्रों के आलोक में ही आयोग द्वारा अग्रेतर कार्रवाई की जाएगी। तो क्या नियम है पर, पर बिहार सरकार का, तो इसको देख लेते हैं और इसको भी कोशिश करते हैं। ये बिहार से समान प्रशासन विभाग का, क्योंकि इसी के आधार पर होता है। तो जाति का निर्धारण उसके पिता के जाति का, पति की जाति के आधार पर, मतलब क्या है कि अगर आपके विवाहित महिला हैं तो आपको पति की जाति के आधार पर नहीं माना, वो गलत माना जाएगा। इसलिए अगर नहीं है तो पुराना भी है तो पिता के जाति के विवाहित महिलाएँ क्या करें, चाहे नॉन क्रीमी लेयर हो, चाहे चाहे जाति प्रमाण पत्र हो, ये पिता के नाम से बना है। जाति प्रमाण पत्र की वैधता हमेशा बनी रहती है। मतलब इसमें आप एक चीज़ देखे होंगे कि जाति प्रमाण पत्र में ये नहीं लिखा हुआ है कि आपको एक साल पुराना ही होना चाहिए 2014 पहले। ये अगर नौ का है, 2008 का है, सब चलेगा। मतलब एक बार भी बना हुआ तो आपको दोबारा बनाने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं बना लिए तो कोई जुर्म कर दे, लेकिन एक बार भी बना हुआ तो चलेगा। और उसी तरह है जाति अस्थाई आवास प्रमाण पत्र। अस्थाई बहुत सारे लोग कह रहे हैं जनरल वाले को अस्थाई प्रमाण पत्र दिया जाएगा तो निश्चित रूप से मांगा जाएगा। तो ये जो है, जबकि अस्थाई बनाते तब एक वर्ष के, तो मतलब अस्थाई भी अगर 2005 का है, 2004 का, तो आयोग को इससे कोई लेना देना नहीं है। हालाँकि एक चीज़ और देखेंगे, आवास प्रमाण पत्र में कहीं भी कट ऑफ डेट नहीं दिया हुआ है। आप पूरी पढ़ें जितनी भी चल रही है नोटिस, उसमें आवास प्रमाण पत्र मतलब आप इसमें अगर मान कर चले अगर तो नया भी दे सकते हैं, लेकिन क्योंकि स्थायी आवास प्रमाण पत्र एक ही जगह माना जाता है। बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम अस्थायी आवास भी चेंज कर दिए हैं तो उनकी नहीं तो वो हाफ डिपिट से कर लें। आय प्रमाण पत्र की मान्यता निर्गत तिथि से एक वर्ष के लिए हुए, तो इसकी मान्यता जो है यहीं पर मेन मामला बवाल चल रहा है कि आय प्रमाण पत्र की मान्यता इसी इसी कारण है जो कि creamy layer non creamy layer जो भी सर्टिफिकेट है उसकी मान्यता है जो कि एक साल के लिए है। और आयोग का जो है कहना है कि आप जिस समय फॉर्म भर रहे थे क्या आप ओबीसी में थे, क्योंकि ओबीसी का मतलब ये नहीं होता है बीसी या ईबीसी का मतलब कि आप जो है सिर्फ जाति के आधार पर है जो कि माने जाएँगे, क्योंकि विज्ञापन उस समय का है, उस समय जो है आपकी इनकम जो है उस समय जो क्राइटेरिया थी उसे कम थी या नहीं थी, उसके आधार पर नॉन क्रीमी लेयर बनता है और तभी है जो कि आपको माना जाता है। अगर आपकी इनकम ज़्यादा होगी परिवार की तो ये आप जाति रहते हुए भी आपको नहीं माना जाएगा। लेकिन सी जी एल टू में क्या किया गया था कि नया भी माना, मतलब अभी वर्तमान में है कि नहीं। और इसे दो चीज़ों, मान लीजिए उस समय बीसी में थे और अभी आपकी इनकम आए हो गई है सोलह लाख, तो निश्चित रूप से आप, क्योंकि विज्ञापन के अनुसार, पुराने विज्ञापन के अनुसार भरना है, तो अभी आप हैं नहीं हैं उससे कोई लेना देना आयोग को नहीं है। तो यही है, ये इसी में है जो कि चल रहा है कि नया सी जी एल टू में लिया गया तो क्या इस बार भी लिया जाए। फिर है सत्यापन के पश्चात अभ्यर्थियों को मूल प्रमाण पत्र लौटा दिए जाएंगे, इसी के आधार पर लौटाया जाता है। इस तरह क्रीमी लेयर में नहीं आने वाले को अभ्यर्थियों को आ, अगर आपको पुराना बना हुआ नया खोजा जा रहा है तो अंडरटेकिंग करके बना सकते हैं। और अंडरटेकिंग क्रीमी लेयर बनवाने की जरूरत नहीं है और पुराने प्रमाण पत्र अंडरटेकिंग देकर आवेदन दिया जा सकता है। राज्य के निवासियों को मूल निवासी को ही आरक्षण दे होगा और ये सब दिया हुआ। तो ये आरक्षण का जो कि डब्ल्यू बी सी का, का तात्पर्य है अनुसूचित जाति, जनजाति, अंतर्गत पिछड़ा वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग महिला, मतलब ये डब्ल्यू बी सी में तीनों आते हैं सिर्फ जनरल को छोड़कर। ये आरक्षण है और ये पैंतीस प्रतिशत महिला आरक्षण, क्षैतिज आरक्षण जो इसके बारे में, तो यही है जाति जो, जो आयोग द्वारा कल नोटिस दिया गया था उसमें ये है। तो इतना सारा मामला है और बहुत सारे लोगों, क्योंकि अब सवाल है आज का भी दिन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की सुनवाई के बाद तय होगा। लेकिन अभी तक आयोग की नोटिस के अनुसार अगर माना जाए तो कल की जो काउंसलिंग होगी और आप लोग जिनको पटना जाना है वो आज पहुंच जाएं और बहुत सारे लोग पहुंच भी गए हैं, तो उसमें कोताही न बरते, शाम का इंतजार न करें, आप लोग पहुंच जाएं। और जो भी डॉक्यूमेंट्स मैं कहा, अगर आपके पास पुराने नहीं हैं इकतीस दस दो हज़ार चौदह तो आप न्यू है जो कि उसमें दे, क्योंकि आप गलत नहीं दें। आपको बार बार मैं आग्रह कर रहा हूँ कि कोई भी डॉक्यूमेंट्स गलत नहीं लगाएं। सही लगाने से होगी कि आयोग की सहानुभूति होगी तो माना जाएगा, नहीं होगी तो वो पोस्ट नहीं मिलेगा। लेकिन आप जो कि सही सर्टिफिकेट ले जाएं, क्योंकि आपके सारे डॉक्यूमेंट्स की जांच होती है, ज्वाइनिंग के बाद पूरी डॉक्यूमेंट्स की जांच होती है, इसलिए आप लोग गलत ना करें कि जिससे कि नौकरी लगने के बाद भी आपकी परेशानी है। तो कल कितनी संभावना है कि पंद्रह जो कि दिसंबर से शुरू ही रहेगी, तो आज शाम का है जो कि वेट करना पड़ेगा और उम्मीद है कि जारी ही रहेगी, लेकिन देखना है क्या होता है। अब आते हैं दूसरी खबरों पर। लेखपाल व महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं के सत्रह हजार पदों का भर्ती विज्ञापन जल्द किया है। उत्तर प्रदेश सेवा चयन आयोग जल्द ही राजस्व लेखपाल और महानिदेशक परिवार कल्याण के अधीन स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला जो कि रिक्त सत्रह हजार रिक्त पदों पर भर्ती खातिर आयोजित की जाने वाले मुख्य अलग अलग विज्ञापन जारी किया जाएगा।
और यदि सब ठीक रहा तो विज्ञापन इसी हफ़्ते जो कि जारी होगा। राजस्व लेखपालों की भर्ती के लिए शैक्षणिक लेकर साफ होने के बाद अठहत्तर सौ छियानवे रिक्त पदों के चयन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को नया प्रस्ताव भेज दिया गया। अब आयोग के प्रस्ताव परीक्षण होने के बाद संतुष्ट होने के बाद विज्ञापन जारी किया जाएगा। वहीं स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला के रिक्त बिरानवे सौ बारह पद भर्ती के लिए महानिदेशक परिवार कल्याण विभाग की ओर से भेजे गए भर्ती प्रस्ताव का आयोग परीक्षण कर चुका है। स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला की भर्ती के लिए विज्ञापन जल्द जारी होने की संभावना है। इन दोनों भर्तियों के लिए आयोजित की जाने वाली मुख्य परीक्षा पाठ्यक्रम व परीक्षा कार्यक्रम पहले ही जारी कर दिया गया और ये जो रहा और पहले इससे पहले राजस्व परिषद लेखपाल अठहत्तर सौ बिरासी रिक्त आयोग भर्ती प्रस्ताव, उस प्रस्ताव में लेखपाल भर्ती के लिए ट्रिपल सी को शामिल किया गया था। अब है जो कि नहीं शामिल करने का फैसला लिया गया है। तो अच्छी खबर है उत्तर प्रदेश के लिए। एक और खबर क्या है, निकायों में खाली पदों पर अब हर साल होगी भर्ती। तो निकायों में रिक्त होने वाले पदों पर अब हर साल है जो कि भर्तियाँ की जाएगी। निकायों को हर साल पंद्रह मई तक निर्धारित प्रारूप में रिक्त पदों की सूचना स्थानीय निदेशालय को देनी होगी। बीस मई तक इसे अधिसूचित करेगा, इसलिए कुछ निकाय खाली पदों पर भर्तियाँ कर कुछ साल खाली रहते हैं, इसलिए जो कि ऐसा व्यवस्था किया गया है। और किन पदों पर पशु चिकित्सा चौदह चल रही है भर्ती कर निर्धारण अधिकारी के बारह अधिकारी शासी अधिकारी के दो सौ चौदह, लेखाकार के पंचानवे, सफ़ाई एवं खाद्य निरीक्षक के पंचानवे। निकायों में पदों का ब्यौरा इस प्रकार निकायों में केंद्रित पद नगर निगम में अट्ठाईस हज़ार नौ सौ बहत्तर है, पालिका परिषद में इक्कीस हज़ार आठ सौ चौबीस, नगर पंचायत में पाँच हज़ार सात सौ बेरासी हैं। इतना पद है जो कि स्वीकृत है। जेपीएससी अभ्यर्थियों ने चल रहा जेपीएससी जो कट ऑफ़ को लेकर मार्च से कम लाने के बाद भी जो कि उत्तीर्ण कर दिया गया है। तो आंदोलन कर रहे अभ्यर्थियों ने दावा किया है कि समान वर्ग के एक अभ्यर्थी को महज एक सौ अड़तालीस अंक लाकर ही उत्तीर्ण, जबकि समान वर्ग का कट ऑफ़ एक सौ दो सौ साठ। इसी तरह एसटी वर्ग में एक सौ अट्ठाईस अंक लाकर उत्तीर्ण, जबकि एसटी वर्ग का कट ऑफ़ दो सौ तीस है। अभ्यर्थी इससे पहले भी कुछ अभ्यर्थियों को गलत ढंग से उत्तीर्ण करने का आरोप लगाते हुए राज्यपाल से जाँच की मांग। इधर अभ्यर्थियों की शिकायत पर राजभवन ज्ञापन भेजते हुए जेपीएससी से इस पर जवाब मांगा है और प्रारंभिक परीक्षा जो कि रद्द करने की मांग की गई। सफल अभ्यर्थी भी है जो कि जेपीएससी के सामने बैठ गए हैं। उसके बाद क्या है, हाईकोर्ट ने गलत उत्तर मामले में सरकार और जेपीएससी से मांगा जवाब। तो हाईकोर्ट ने justice doctor S N Pathak अदालत में सातवीं जेपीएससी परीक्षा में गलत उत्तर को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। अदालत ने इस मामले में राज्य सरकार और जेपीएससी में जवाब मांगा। मामले में अगली सुनवाई जनवरी में निर्धारित की गई है। और इस संबंध में उमेश शर्मा वर्मा तीनों प्रश्न के उत्तर व एक प्रश्न को गलत बताते हुए हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की है। सुनवाई के दौरान अधिवक्ता चंचल जैन की ओर से मामला निष्पादित करने तक मुख्य परीक्षा रोक लगाने के कोर्ट से, लेकिन अदालत ने इसमें आदेश पारित नहीं किया और सरकार से जेपीएससी से जवाब मांगा है। याचिका में कहा गया है कि प्रारंभिक परीक्षा होने के बाद जेपीएससी अपनी वेबसाइट पर मॉडल उत्तर जारी का अभ्यर्थियों ने आपत्ति जताई, जिसमें तीनों प्रश्न के उत्तर व एक प्रश्न गलत था, जिससे प्रार्थी प्रभावित हो रहा है। इस पर जो कि जवाब मांगा गया है।
इसी के साथ धन्यवाद।